हेलो एब्रीवन वेलकम बैक टू माई चैनल तो कैसे आप सो मुवीत करते हैं आप सो बहुत अच्छे हैंगे तो दुपहर का टाइम है और यहां पर मैं रिद्धी को पढ़ा रही थी तो कि उसका आजकल एक्जाम चल रहा है और थर्टी तक एक्जाम चलना ही है तो वही जी कहते हैं बच्चों के साथ लगना पड़ता है यहां टुक टुक अपनी ही पढ़ाई में लगी क्योंकि दोनों बच्चों का पेपर चल रहा है और यहां पर मैं दर्श बाबु को दूद पिला रही थी बॉटल से तो दुपहर का लगभग मेरे ख्याल से साड़े बारा एक ऐसे ही कुछ बज़ रहा था मतब फिक्स टाइम मुझे नहीं याद है तो जब बच्चों का एक्जाम रहता है ना तो घर के काम के साथ साथ दोनों न्यूबॉर्ण बेबी के समालने के साथ यह जो दोनों मेरे बच्चियां हैं गर्ल हैं उनका भी पढ़ाई स्टडी भी देखना पड़ता है आज कल काम जादा बढ़ गया है उसके बाद फिर मैं आ रही हूं यहां किचन में चल रही हो दोनों के लिए बनाने बनाना शेक मिल शेक तो यहां पर मैंने दूद ले लिया लगवा था लिटर और दो केला मैंने लिया है वैसे तो टुक टुक को पसं जो गया है तुक टुक का और थोड़ा सा वीक वीक मुझे लग रही थी बट वैसा नहीं है केते बच्चे पतले हों उस पे डिपेंड नहीं होता है बच्चे एक्टिव होना बहुत जाला जो यह तो टुक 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 बंपूर एक्टिव है फिर भी कहते न कि वेट गेन क जो केला दूद के साथ आप दे बच्चो को काफी अच्छा होता है तो आज केल मैं दोनों बच्चियों को अपने वैसे रिधी नहीं है बटुक-Tuk et 노래 धरी दोनों'T को ही मैं यहाँ पे बनाना शेक देती हाँ आज कल ड़ भर मैं एक बार तो मैंने दुखेला लिया हुआ था उसके बाद फिर एक कैला और मैंने ले लिया मैंने का यार कम लग रहा थोड़ा और केला डाल देते हैं बच्चों को दे लिए यहां पे और साथ में रात के दिनर की तयारी भी हो गई है यहां पर शाम में आज बनेगा वह जो बरसात में बहुत ही फैर्वरेट है तो पत्ते की सबजी बनेगी रिक्वच भी बोला जाता है उसके लिए डाल पीछना था उरद मतर की तो वह सब मैंने पीछ के रख दिया है और यह है पत्ता अरुई का पत्ता का जो रिक्वच बनत निकाल लूँगी ताकि दे दूँगी वो लोग पी ले तो किचन में आती हुना तो एक काम नहीं दो तीन काम करके ही जाती उसके बाद फिर सीधा मैं रात में मिल रही हूं आप से यह रात में साड़े आठ नौ बजे का टाइम है बच्चों को मालिश करने जा रही थी मैं चारों तरफ से सील हुद लेना है लेकिन एक बाढ़ा पाधको चुड़ देना है जिधर से आपको सरसो भनना है थोड़ा सा लगबख दो इंच के बरभर तो यहां पर देखें चारों तरफ से मैंने सिल ल्या और एक साइड चाहा है ऐप लेना है यह थे साइड को खोल ले तो उतना दिखता नहीं गंदा नहीं होता है यह कवर के दूल करके मैं डाला था यह काली वाली सरसू भरते आप एलो सर्सू भर सकते ओ यह घर की सरसों सुद्ध सर्सों कह सकते दानेदार इससे बच्चों का जो पीफिक fulfill कि तो यहाँ से मैं सर्ष अब नहीं चड़ाय थे इस वहां से खोल के मैंने सरसो पुरा निकाल ले तो आज धूल के डाला तो तो मैंने का आज मैं भर रही हूं सरसो का वापस सरसो तकीये में तो मैंने सुचे चली आपके शेयर भी कर देते हैं तो बस फटा-फट से भर लेंगे इसमें सारा सरसो लग सकते हैं सरसो की तक्या बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है फादेमन भी आप ओन लाइन भी मिल जाएगा बट मुझे लगता है घर पे बनाए गई हाथों से तक्या जो होती ना सरसो के वह ज्यादा अच्छा होता है तो यह दूसरी वाला पिलो है तो पहले वाल सरसो के लिए बहुत ही जादा है और ऑन-लाइन पर्शास काफी को श्च भी पड़ता है तो घरी बना लीजै काफी इजी तरीखे से जिस तरीके से मैंने बताया और सरसो को अच्छे से धूप में भी दिखा देते हैं क्योंकि दो-दो महीने पर आपको खोल के सरसो को धूप में दिखाना चाहिए क्योंकि नमी आ जाती है कहते है और धूप में दिखा दो ना तो काफी कड़क हो जाता है सरसो कह सकते हैं तो ये था I hope आपके लिए helpful गई वीडियो उसके बाद आज सुबे में बना था लंच में मेरे यहां तरोई तरोई का जो छिलका होता है उसकी भी सब्जी बनती है तो यहां पर उसी तरोई के छिलके को छुट छुटा काट करके लेसुन मिर्चे का तड़का लगा के सरसो के तरोई की सब्जी का थे शाम में तरोई के छिलके के यहां पर सब्जी खारी हो लगभख रात के साड़े 10-11 से कुछ बज रहा है तो एक को दर्श को मैं लेकर के यहां पर बैटी हो खारी कूए कूए बहुत रो रहा था और अर्श को पती देव जी लेकर के बैटे हूए भी डूटी से आगे थे खाना मैंना सब खा लिये हैं बस मही पच्ची थी और हां रिकवच का जो पत्ते का बनाया था रूई के पत्ते का सहड़ा उसको लोग ने साम में चाय के साथ खा लिया था तो इस तरीके से था तो यह हैं पती दियो बैटे हूए टीवी देख रहे और बाहर हो रही है बारिश आजकर दो तीन दिन से काफी बारिश हो रही है कभी दूट निकलती है फिर बारिश होती है यह वाला हाल चल रहा है तो चले फटा फट से डिनर कर लेते और यह भी है बच्चे को ले करके कभी कभी मुझे पूजा भी करना पड़ता है खाना भ पुरानी वाली वाशिंग मसीन हमने बेच थी सेकेंड हैंड पे क्योंकि काफी ज्यादा उसमें दिक्कत थी मतलब ड्रायर वाला था जो थोड़ा सा खराब हो गया था जिसमें मोटर बदलना पड़ता काफी खर्चा पड़ा तो यह वा कि नया ही लेते है और थोड़ा सा कड बख खराब था केवल धुलने वाला सही था और करेंट वेगरा भी आ रहा था और दो बच्चे ट्विन से कपड़ी इतनी ज्यादा निकलते हैं जिसके लिए वाशिंग मसीन के बहुत ज़्यादा जरूरत था तो कुछ इस तरीके से है उसके बाद शाम में पती दिवजी दोने दोने के लिए दोनो बनयाईन के लिए दोनो नूग बबीस के लिए कपड़ी के ज़िए ज्यादा जरूरत पड़ती है बचचे जलदे जल्दी सūLes wash और तो सब्सक्र Joãoबाल सिपर्टु नहीं है थोड़े च्लप चोटे लिए इस वज जरूं से तो और बच्चों के लिए बन्याईन लेकर आये थे तुक टुक रिद्धी के पास बन्याईन वेगर अभी खतम हो गई थी तो कहें कि ऐसा है कि मैं बच्चों का सबका एक साथ लेते आते हूं और दोनों के लिए भी बड़ी बेटियों के लिए भी इंडर वेगालर लेकर के आय जाते हैं और बच्चों के लिए काफी बेनिफिट होता है इस तरीके सो काफी तेच पयान मारते हैं अभी तो टुक टुक पे बहुत जादा कॉंसेट्रेट कर रहे हैं उसके बाद पती देव को दे दिये दोनों बच्चे समाल रहे हैं वह मैं थुड़ा सा लेट के अराम कर काफी जादा ठक जाते हैं पुरा दिन बच्चों को समालते हैं तो बस एक घंटा मतलब 40 मिनेट तक पती देव बच्चों के साथ लगे रहते हैं और रिद्धी अपनी पढ़ाई कर रहे हैं जैसे कि इस समय एक्जाम चल रहा है एक दिन की छुटी रहती है एक दिन पेपर रहता है इस तरीके से रहता है पुजा पाड़ भी कर दिया है और खाना भी सिंपल भुजिया सबजी और रोटी ये भी बन गया था जल्दी और बस थोड़ा सा पती देव बिजी रहेंगे बच्चों को समालते रहेंगे थोड़ा से मैं आराम कर लूँगे फिर आप से मिल करते हैं और साथ ही मिलते हैं और इंट्रेस्टिंग ब्लॉग के साथ व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक जो करिएगा चैनल पे पहली बार है जाएको सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अपना प्यार अपना साथ इसी तरीके से बनाए रखेगा चलिए मिलते हैं नेक्स्